अगर आप भी अपनी जिंदगी बदलना चाते हैं तो आपको रोज के धर्रे से अलग हट कर कुछ तो नया करना ही होगा आज आपको ऐसी ही जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी जिंदगी बदल सकती है वह जड़ी बूटी है द्रड संकल्प जी हाँ आपने सही सुना द्रड संकल्प यह द्रड संकल्प क्या बला है द्रड संकल्प जैसा की नाम से ही स्पष्ट है कि कुछ भी करने की ठान लेना या उसे पूरा करने के लिए खुद से वादा करना और उसे निभाना मेरे लिए द्रड संकल्प क्यों जरूरी है किसी भी काम को पूरा करने के लिए अगर पूरे मन से काम नहीं करे तो उसके सफल होने के चांस कम हो जाते हैं बहुत से लोग काम शुरू करते तो हैं लेकिन उनका मन उस काम में नहीं लगता है उपनी मन से काम करते हैं तो वो उस काम को कभी कभी बीच में ही छोड़ देते हैं और अगर पूरा करते भी हैं तो उतनी कॉलिटी वाला काम नहीं होता है क्योंकि अपने अंदर उस काम को करने की आग लगनी बहुत जरूरी है इसलिए द्रड संकल्प लेना बहुत जरूरी है किसी काम में उत्साह उमंग होने के लिए द्रड संकल्प बहुत जरूरी है द्रड संकल्प कैसे काम करता है जब हम किसी काम को पूरा करने की ठान लेते हैं तो अपने अंदर एक जजबा पैदा हो जाता है उस काम को करने के लिए नई एनरजी आ जाती है जिससे आपका हर काम एक शांदार तरीके से होता है तो इस सकारात्मक जिद के कारण संकल्प को पूरा करने से खुद में भरूसा द्रड हो जाता है जिससे आपकी जिन्दगी में बहुत बड़ा बदलाव आ जाता है आप खुद से वादा निभाने में सफल होते हैं तो दूसरे लोगों के लिए आप विश्वास पात्र बन जाते हैं आप द्रड संकल्प लेकर उसे पूरा करते हैं तो आपका जीवन ग्रोथ माइंसेट की रापर चला जाता है इससे आपका एक दमदार व्यक्तित्व बन जाएगा द्रड संकल्प पर कैसे डटे रहें आप कोई भी संकल्प ले तो उसे एक दायरी में नोट कर ले उस संकल्प के बारे में क्या, क्यों, कैसे, सब कुछ लिख लें जैसे की क्या काम है, यहां मेरे लिए क्यों जरूरी है, इसको कैसे और कब तक करना है अपने संकल्प के हर पढ़ाव का हिसाब किताब रखें अब उस डायरी को रोज सुभर शाम बोल बोल कर पढ़ें और एनरजी के अपने द्रड संकल्प को रोज दोराएं रोज डायरी पढ़ने से आपको अपने संकल्प पर डटे रहने के लिए एक नई उर्जा मिलेगी डायरी पढ़ने के बाद आपकी जिन में भी आस्था है उनको परातना करे कि हे इश्वर, मुझे मेरे संकल्प पर डटे रहने के लिए शक्ती दे यकीन मानिये आपको भरपूर शक्ती मिलेगी द्रड संकल्ब से क्या मिलेगा आज आप जो कुछ भी है वह आपके भूत काल के फैसलों की वज़े से है आपके आज के अभी के फैसले निरधारित करेंगे कि आपका भविश्य क्या होगा उन फैसलों पर डटे रहने के लिए द्रड संकल्ब बहुत मदद करेगा द्रड संकल्ब लेने से बहुत सारे फायदे हैं जो की है आप बहतर फैसले ले पाएंगे आप खुद पर भरोसा करने लग जाएंगे यह बहुत बड़ी बात है आप डर को काबू में करना सीख जाएंगे आपको जिम्मेदार इनसान के रूप में देखा जाएगा आप ग्रोथ माइंड सेट वाले बन जाओगे आपका जीवन एक रोमांचक सफर बन जाएगा आपको जिन्दगी का असली आनन मिलने लगेगा हर काम को पूरा करने में सक्षम हो जाओगे अपनी जिन्दगी को सवारने के लिए और उसे हर रोज बैतर बनाने के लिए दर्ड संकल्ब लीजिए आपको असीन खुशी का अनुभव होगा और आप बैतर व्यक्तित्व बन जाएंगे इससे आपको अपने सपनों पर डटे रहने की एक असीम शक्ती मिलेगी दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक नए हो तो सबस्क्राइब और इंस्टा पे हो तो फॉलो ज़रू करें लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है धन्यवाद